तो जो गाय का मांस खाने की रुचि दिखा रहा है, हमारे हिंदू देवी देवताओं का मजाक उड़ा रहा है, हम उनकी फिल्म क्यों देखें?
आज रणबीर कपूर ये कह रहा है कि बीफ मेरा एक पसंदीदा भोजन है, तो आज हिंदुस्तान में जो हमारे हिंदुओं की आस्था है, जिसे हम गौ माता कहते हैं, अगर वो उसका ही मांस खाएगा तो हम उसकी फिल्म क्यों देखें?
चलो बाइट वही कर लो। आ जाओ।
फिल्म अभिनेता रणबीर कपूर की नई फिल्म ब्रह्मास्त्र में रणबीर कपूर द्वारा गोमांस का सेवन करते हुए दर्शाया गया है, जिसको लेकर हिंदू दुर्गा वाहिनी ने रेवाड़ी में जोरदार प्रदर्शन करते हुए रणबीर कपूर की फिल्म का बॉयकाट किया। बता दें, सिनेमाघरों में कल रणबीर कपूर की नई फिल्म ब्रह्मास्त्र रिलीज हुई है, लेकिन इस फिल्म के अंदर रणबीर कपूर द्वारा गोमांस का सेवन करते हुए दर्शाया गया है। उसके विरोध में हिंदू दुर्गा वाहिनी ने रेवाड़ी के बीएमजी मॉल के बाहर हाथों में बाइकाट की प्रतिलिपि लेते हुए जोरदार प्रदर्शन किया। प्रदर्शनकारियों का कहना है कि फिल्म में गोमांस का सेवन दिखाना हिंदू धर्म को ठेस पहुंचाना है, ऐसे में वह किसी भी हॉल में इस मूवी को नहीं बर्दाश्त करेंगे। प्रदर्शनकारियों ने कहा कि अगर जल्द ही इस मूवी को सिनेमाघरों से नहीं हटाया गया तो वे प्रदर्शन को और तेज करेंगे। साथ ही मंगलवार को सभी हिंदू संगठन एकत्रित होकर इसका पुरजोर विरोध करेंगे। हिंदू देवी देवताओं के अपमान को किसी भी हाल में हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। उन्होंने कहा कि आज जरूरत है कि सभी हिंदू एकत्रित होकर इस तरह की फिल्मों को ना देखें और उनका बायकाट करें, क्योंकि हमारे ही द्वारा बनाएंगे हीरो अगर इस तरह हिंदुओं को ठेस पहुंचाएंगे तो वह किसी भी कीमत पर बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। प्रदर्शनकारियों की भीड़ को देखते हुए मॉल के बाहर भारी पुलिस बल तैनात किया गया। शहर थाना प्रभारी संजय कुमार ने कहा, सुरक्षा के कड़े इंतजाम किए गए हैं, किसी भी तरह की जान और माल की हानि नहीं होने दी जाएगी। अगर ऐसा होता है तो ठोस कदम उठाएंगे। वहीं प्रदर्शनकारियों ने कहा कि जब तक इस बैनर को नहीं हटाया जाएगा वे वहीं डटे रहेंगे। प्रदर्शनकारियों के विरोध को देखते हुए मॉल प्रबंधन द्वारा रणबीर कपूर की नई फिल्म ब्रह्मास्त्र के बैनरों को हटवाया गया।
तो जो गाय का मांस खाने की रुचि दिखा रहा है, हमारे हिंदू देवी देवताओं का मजाक उड़ा रहा है, हम उनकी फिल्म क्यों देखें? हम उनकी फंडिंग क्यों करें? वो हमसे फंडिंग करके हमारे धर्म पर आघात कर रहे हैं, ऐसा क्या हम विरोध करेंगे?
नहीं, क्या क्या उसने कहा था ऐसा?
क्या गाय का मांस खाऊंगा ये कहा था, आपको नहीं पता क्या?
रणबीर कपूर ने।
हाँ कहा था जी।
अब आप लोग क्या चाहते हैं?
या ऐसी फिल्म हमारे सिनेमा घरों में बिल्कुल ना लगे, हटाई जाए।
बायकॉट ब्रह्मास्त्र का नहीं जी, पूरे बॉलीवुड का है। आज बॉलीवुड का जो बड़ा से बड़ा जो आप हम अभिनेता या स्टार कहते हैं, वो ये कहता है हमारे नौजवानों को कि दाने दाने में केसर का स्वाद, वो ये कहता है विमल खाओ। वो आज हमारा समाज कहाँ जाएगा? जो ये 15 साल का बच्चा उसको देखता है वो गुटखा खाना सीखेगा और उस गुटखे पर यह लिखा है कि गुटखा खाने से कैंसर होता है। जब हमारे आइडल हमें ये सिखाएंगे तो क्या होगा? आज रणबीर कपूर ये कह रहा है कि बीफ मेरा एक पसंदीदा भोजन है, तो आज हिंदुस्तान में जो हमारे हिंदुओं की आस्था है जिसे हम गौ माता कहते हैं, अगर वो उसका ही मांस खाएगा तो हम उसकी फिल्म क्यों देखें? हमारा किसी से कोई दुश्मनी नहीं है, हम सड़क पर खड़े होंगे, अपना विरोध करेंगे।
हिंदू वाहिनी संगठन ने एक आह्वान किया था, ब्रह्मास्त्र जो फिल्म है, ब्रह्मास्त्र फिल्म है, इसका हम विरोध करेंगे। ये 20 से 30 की संख्या में आए, शांतिपूर्वक ये विरोध के लिए खड़े हैं वहाँ। इनको भी मैंने सख्त लहजे में बता दिया कि कानून व्यवस्था हाथ में ना ले, शांतिपूर्वक अपने कहीं भी इसका विरोध प्रदर्शन दर्ज कराएं। लेकिन इसकी जो बीएमजी मॉल की सुरक्षा के लिए पूरा पुलिस प्रबंधन है यहाँ, तो कानून व्यवस्था का हम उल्लंघन नहीं होने।